Hello friends, welcome back to my channel. आज हम जा रहे हैं jhilmil गुफा, जो कि Rishikesh से 34 किलोमीटर की दूरी पर पड़ता है। फ्रेंड्स, Rishikesh से nilkhant जाते समय रास्ते में भोन गांव आता है और भोन गांव से 4 किलोमीटर jhilmil गुफा है। फ्रेंड्स, अभी हम भोन गांव से निकल चुके हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक अलग ही एक्सपीरियंस मिलेगा jhilmil गुफा जाते time, क्योंकि jhilmil गुफा तक जाने के लिए जो भी रास्ता यहाँ पे बनाया गया है वो पूरा कच्चा रास्ता है। फ्रेंड्स, आप जब भी कभी यहाँ पे आओगे तो आपको of riding का मज़ा आएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, road पूरी कच्ची है फ्रेंड्स, बिल्कुल कच्ची road है। और जो यहाँ के view हैं बहुत ही अच्छे हैं। वैसे तो आप और भी कहीं घूमे होंगे ऐसी जगह, बट मैं पहली बार ही जा रहा हूँ ऐसी जगह पे, क्योंकि मैं रिसेंटली nilkhant भी गया था, बट वहाँ पे road पक्की थी। लेकिन यहाँ पे जो road है वो बहुत ही अच्छी road है यहाँ पे riding के लिए, क्योंकि फ्रेंड्स पक्की road पे तो हर कोई ड्राइविंग कर लेता है, लेकिन जो कच्ची road होती है वहाँ पे ड्राइविंग करने में बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ता है, जैसे कि आप देख रहे हैं। फ्रेंड्स, मेरे को यहाँ के view बहुत अच्छे लगे, क्योंकि जो ये एरिया है यहाँ का, jhilmil गुफा की तरफ जाते time, ये एरिया बिल्कुल शांत एरिया है। यहाँ पे भी लगा लो आपकी ये पूरा शहर से दूर है, यहाँ पे कोई भीड़ भाड़ भी नहीं है, और जो एक नेचर का जो एंजॉय है यहाँ पे फुल आ रहा है हमें। तो अगर आपको भी एंजॉय आ रहा हो तो हमें भी इसको आप कमेंट बॉक्स में आप लिख के मैसेज करिएगा। चलिए फिर फ्रेंड्स आगे चलते हैं हम लोग। अ, यहाँ पे जो गांव के लोकल हैं उन्होंने हमें बताया था कि आप जैसे भोन गांव से निकलोगे तो गाड़ी डायरेक्ट jhilmil गुफा नहीं जाएगी, वो गाड़ी jhilmil गुफा से 1800 मीटर पीछे तक ही जाएगी। उसके बाद फिर हम लोगों को tracking करके जाना पड़ेगा। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स कब हम लोगों को tracking करने को मिलेगी। बट यार यहाँ के जो view है बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, इन्वायरमेंट भी बहुत अच्छा है। ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा view है यहाँ का। फ्रेंड्स फाइनली अभी हम लोगों ने अपनी गाड़ी पार्क कर दिया है, क्योंकि यहाँ से गाड़ी आगे जाएगी नहीं। यहाँ से road ख़राब है जैसे कि आप देख रहे हैं, और हाइट भी है। रास्ते में बहुत पत्थर पड़े हुए हैं, इसलिए गाड़ी आगे नहीं जाएगी। चलिए फ्रेंड्स अभी हम लोग tracking करते हुए यहाँ से निकलते हैं। फ्रेंड्स जब हम लोग Rishikesh से निकले थे और भोनगांव पहुँचे थे। भोनगांव में हमें कोई नहीं मिला आते time, बट यहाँ पे हमें कोई एक फैमिली मिल गई, जैसे कि आप अभी देखेंगे फैमिली को। और हम लोगों ने मिलके जो अपना ट्रैक था पूरा किया। और फ्रेंड्स, इस tracking में मज़ा भी बहुत आया, क्योंकि हम लोग जब यहाँ से निकले तो बारिश भी होने लगी थी। बारिश जब हुई तो हम लोगों ने वो कैप्चर नहीं किया, हम लोग रुक गए थे रास्ते में ही। ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये रास्ता देखिए आप, कितना डेंजर रास्ता है। यहाँ पे गाड़ी चढ़ना बहुत ही मुश्किल है। वैसे तो बड़ी गाड़ी चढ़ भी सकती है, बट हमारे पास तो छोटी गाड़ी थी, इसलिए हमारी गाड़ी नहीं चढ़ पाई। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सामने फैमिली जा रही है वो, जिसके साथ हम लोग भी मिल के गए थे। यहाँ पे आने के बाद ऐसा लगता है कि हम लोग पता नहीं कौन सी दुनिया में आ गए हैं, क्योंकि यहाँ पे इतनी शांति है फ्रेंड्स। अगर आप भी ऐसी जगह पे आने के इच्छुक हैं तो इससे best आपको कोई जगह नहीं मिलेगी फ्रेंड्स, क्योंकि ये जो लोकेशन है ना, ये सिटी से बिल्कुल बाहर है और यहाँ पे आप प्रकृति का फुल मज़ा ले सकते हो। और आपको जब आप यहाँ पे आओगे तो आपको अपनी लाइफ में एक अलग ही एक्सपीरियंस मिलेगा। फ्रेंड्स, अभी हम लोग jhilmil गुफा वाला जो रास्ता है, पैदल tracking वाला, अभी उसी रास्ते पे हम लोग आ गए हैं। फ्रेंड्स, जो यहाँ के view है बहुत ही अच्छे हैं। यहाँ पे आने के बाद तो मन को पूरा सुकून मिल रहा है और माइंड भी पूरा फ्रेश हो गया है। और जो यहाँ का weather है और जो यहाँ का नेचर है, उसको देख के तो दिल गोल्डन गोल्डन हो गया यार। अगर आपको भी इस वीडियो में देख के आपका भी मन अच्छा हुआ हो तो कमेंट में ज़रूर लिखना। ये सामने फ्रेंड्स एक हनुमान जी का मंदिर है, आप भी मेरे साथ बोलो जय बजरंगबली भगवान की जय हो। चलिए फिर अपनी सफ़र को कंटिन्यू रखते हैं। हम लोग गुफा के अंदर एंटर करते हैं तो दरवाजे पर ही बाबा गोरखनाथ की मूर्ति विराजमान है। और फ्रेंड्स, यहाँ बाबा गोरखनाथ ने तपस्या की थी। फ्रेंड्स, कहा जाता है कि यह गुफा सतयुग समय की है। फ्रेंड्स, अभी हम लोग गुफा के अंदर हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। आप भी दर्शन कर लीजिए।
फ्रेंड्स, गुफा के अंदर बजरंगबली भगवान की मूर्ति विराजमान है, ये देखिए आपके सामने ही है। और फ्रेंड्स, इसके अंदर आप देखोगे कि यहाँ पे शिव शंकर भगवान की भी मूर्ति विराजमान है। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट ज़रूर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये फिर मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो के साथ।